हेलो फ्रेंड्स आज हम मूँ के छालो की दवा औरा सोर जेल का रियू करेंगे तो आईए दोस्तों जानते हैं मूँ के छालो का मुख्य कारण है गलत खान पान, गरम चीजें खाना या पीना, कब्ज धुम्र पान, गाल के अंदुरनी हिस्सेयां जीप का दांस से कट जाना, नकली दांत का लगाना, कुछ दमाईयों का साइड इफेक्ट्स कुछ अन्य करण भी है, जैसे विटामिन की कमी, तनाव या अन्य बिमारिया, आएए अब जानते हैं शालो का उप्चार कैसे करना है औरा सोर मुह के छालो के दर्द से अराम देने के लिए बना एक खास जैल है, इसमें 2% कंसंट्रेशन का लिगनोकेन हाइड्रोकुराइड है, जो एक लोकल एनेस्थिस्टिया है, या दर्द वाले हिस्से को सुनन कर देता है, जैसे दर्द कम हो जाता है, और आपको तुरं अराम पाने के लिए किया जाता है, औरा सोर जैल का उपयोग मुह के छाले, जीब के छाले, तालू के छाले, गाल के अंदुरनी हिस्सों के छाले, मौसूडों के छाले, नकली दातों के कारण दर्द में उपयोग किया जाता है, आए औरा सोर जैल से समंदित कुस जानकरिय देते हैं ओरा सोर का प्रयोग हर 3-4 घंटे में करना चाहिए ओरा सोर के प्रयोग के कम से कम 2-3 मिनट बाद तक कुछ भी खाना या पीना नहीं है दवा के असर करने के लिए जरूरी है यदि ओरा सोर के प्रयोग के बाद आपके मुह में लार बनता है तो इसे थूख दें या निगल लें लार के साथ थोड़ा-थोड़ा ओरा सोर अंदा चला भी जाया तो कोई नुकसान नहीं होगा ओरा सोर का प्रयोग केवल मुह के छालो पर करें या पेट गर्दन आदी के छालो के लिए नहीं है बारा वर्ष कम उम्र के बच्चों के लिए ओरा सेर का इस्तमाल नहीं करना चाहिए यदि छाले लंबे समय तक ठीक ना हो या लक्षणों में सुधार ना हो तो कृपया अपने डाक्टर से संपर्क करें यदि लिगनों के या इस जैल की किसी समर्गी से आपको पहले कभी एलर्जी हुई हो तो ओरा सोयो का प्रयोग बंद कर दें या नहीं करें अत्यधिक मात्रा में ओरा सोयो जैल का उप्योग ना करें तो दोस्तों अगर आपको भी इस प्रकार के कोई प्राब्लम हो तो आप औरस और जल का उप्योग कर सकते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपने हमारे चैनल भी तब सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका बहुत ऑपकाक